Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ निधि। स्टार्ट करने से पहले आप मुझे बताइए आप सब लोग कैसे हो। मैं तो अच्छी हूँ। I hope you all are also doing great. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी एक D I Y, because uh, जैसा आजकल जो माहौल चल रहा है, घर से बाहर निकलना, कुछ भी परचेज़ करना बहुत ही डिफ़िकल्ट हो गया है। सो, मैंने सोचा कि क्यों ना आपके साथ एक D I Y share किया जाए। देखो, जितनी भी मैरिड वुमेंस होती हैं उनके पास सूखा सिंदूर तो होता ही होता है, बल्कि बहुत ज़्यादा होता है। आ, मेरे पास खुद बहुत ज़्यादा सूखा सिंदूर है, तो कभी ना कभी सिंधारे पे, फेस्टिवल्स पे हमें कुछ ना कुछ मिलता ही रहता है, ठीक है। सो सूखे सिंदूर का ये होता है कि थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है लगाना, पूरा बालों में फैल जाता है। सो uh, कुछ जैसे वर्किंग वुमेंस होती हैं तो वो उसको यूज़ नहीं कर सकती, और अभी ऐसा ये है कि हम बाहर जाके कुछ ला नहीं सकते। सो uh, मैं वही, अगर हम ऐसा करें कि सूखे सिंदूर को हम liquid sindoor में कन्वर्ट कर दें, सो, एक तो यूज़ हो जाएगा और लगाना बड़ा आसान हो जाएगा हमारा। तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं। liquid sindoor बनाने के लिए देखो, सबसे पहले तो आपको चाहिए सिंदूर। मेरे पास ये सिंदूर था तो मेरे पास रखा हुआ है, तो मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। छोटी डिब्बियाँ भी आती है सिंदूर की, ठीक है। तो ये ले लिया मैंने सिंदूर, और उसके बाद मुझे चाहिए aloeveragel, और उसके बाद मैं लूँगी देखो vitamin e की capsule, और थोड़ा सा मुझे चाहिए castoroil, castoroil, ठीक है। तो ये हो सकता है, देखो आप लोगों आप लोगों में से कोई ये सोच रहा हो कि हम सिंदूर बना तो लेंगे लेकिन उसको हम स्टोर कैसे करेंगे। तो या तो आप देखो क्या कर सकते हो, liquid sindoor बना के एक छोटी सी डिब्बी में रख लो और फिर आप उसको जो ईयरबड्स होते हैं उससे लगा सकते हो आसानी से। या फिर अदरवाइज़ देखो, कोई भी आपके पास पुरानी liquid sindoor की जो ऐसे जो कंटेनर जो होता है वो आप यूज़ कर सकते हो। उस जैसे मैं मेरे पास भी था, मैंने इसको अच्छे से वॉश कर लिया। वॉश करने के लिए देखो क्या करना होता है, एक तरीका होता है, इसका जो स्टॉपर होता है इन बॉटल्स में जो होता है, एक ये स्टॉपर आता है, ये ऐसे लगा होता है, इसको निकाल के बड़े आसानी से वॉश हो जाएगी और मेरा इसमें फिल भी हो जाएगा। जैसे मैं कोई भी अगर मैं अपनी सिंदूर बना के इसमें फिल करती हूँ तो आराम से फिल हो जाएगा और लीक भी नहीं करेगा, ये स्टॉपर होता है इसलिए, ठीक है। तो मैंने इसको अलग से निकाला हुआ है, तो मैं बना के अपना सूखा सिंदूर इसी में स्टोर करके रख दूँगी। तो चलो फिर मैं बनाती हूँ। देखो मैंने लिया है सिंदूर, मैं ले रही हूँ वन टीस्पून ऑफ सूखा सिंदूर, ठीक है। मैंने अपने एक बाउल लिया, उसमें मैंने ये सूखा सिंदूर डाल दिया। देखो डाल दिया ना। डालने के बाद मैं इसको बंद करके रख देती हूँ, फैल जाएगा सारा, ठीक है।
और मैं थोड़ा सा इसमें ले लूँगी aloeveragel. जस्ट देखो इतना सा क्वांटिटी, ज़रा सी क्वांटिटी ली है, ज़्यादा नहीं लूँगी। और इसमें मैं आपको ये कहूँगी कि आप प्लीज़ जो मार्केट में aloeveragel मिलते हैं केमिकल बेस्ड वो यूज़ करें। आप इसमें रॉ aloeveragel घर से निकाल के मत यूज़ करिए, क्योंकि फिर ये ज़्यादा दिन तक स्टोर नहीं कर पाएंगे आप। इसको सिर्फ मुश्किल से एक हफ्ता ऐसा चलेगा, उसके बाद नहीं। तो इसलिए जो बाहर के aloeveragel होते हैं केमिकल बेस्ड होते हैं, थोड़ा सा स्टोरेज स्टोरिंग ज़्यादा होती है उसमें, काफ़ी लंबे तक समय तक सही रहता है। तो इसलिए मैं बोलूँगी आप बाहर वाला market based aloe vera gel use करें। मैंने सिंदूर डाल दिया, aloeveragel डाल दिया हाफ टी स्पून। अब मैं ले रही हूँ ये vitamin e की capsule, इसको मैंने कट कर लिया है और मैं वही अपने बाउल में डाल रही हूँ। पूरी एक capsule डाल दूँगी मैं इसमें, मतलब फाइव टू सिक्स ड्रॉप्स होंगे। तो मैंने इसको अच्छे से डाल दिया और थोड़ा सा कंसिस्टेंसी इसकी लिक्विड और स्मूथ हो जाए उसके लिए मैं castoroil ले रही हूँ। आप चाहो तो almondoil भी ले सकते हो, बट मैं castoroil ले रही हूँ क्योंकि castoroil hairs के लिए बहुत अच्छा होता है, बालों के लिए। तो जस्ट मैंने three to four drops of castor oil लिया है ताकि इसकी थोड़ी सी कंसिस्टेंसी स्मूथ हो जाए, लिक्विड हो जाए। ज़्यादा नहीं लेंगे नहीं तो वो बह जाएगा। तो देखो इसकी अभी कंसिस्टेंसी ऐसी है, मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। अब देखो मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया और मेरी कंसिस्टेंसी देखो ऐसी हो गई है। मैं दिखाती हूँ आपको, ये देखो, अगर देखो इस तरीके से मेरी कंसिस्टेंसी हो गई है ऐसी। मैं कोई भी चीज़ ज़्यादा नहीं बनाती हूँ भर के, मैं थोड़ी थोड़ी बनाती हूँ, ठीक है। तो मैंने जस्ट एक टीस्पून सिंदूर लिया था, मैं और भी ले सकती थी, टू स्पून टू टीस्पून भी ले सकती थी, लेकिन मैंने सिर्फ वन टीस्पून लिया है। उससे मेरा देखो कितना बढ़िया ये सिंदूर मेरा बन गया, बिल्कुल नेचुरल है, कुछ नहीं है इसमें केमिकल्स वगैरह। सो, अब मैं क्या करती हूँ, अब मैं करूँगी, मैं ये ही मैंने स्टॉपर तो इसका अपने कंटेनर का निकाला ही हुआ है, मैं इसमें फिल कर दूँगी अपना ये सिंदूर। देखो इस तरीके से मैं फिल कर रही हूँ, बड़े आराम से धीरे धीरे आपको फिल करना है। देखो धीरे धीरे, कोई जल्दी नहीं है वरना वो साइड में से निकल जाएगा, आराम आराम से फिल कर। हाँ जी, सो देखिए ये मेरा बन गया है, मेरा इतना बना है। मैं चाहती तो और भी बना सकती थी ज़्यादा, बट मुझे ज़्यादा चाहिए नहीं because मेरा ये भी एक डेढ़ महीना दो महीना आराम से यूज़ होएगा। सो, मैंने थोड़ा सा ही बनाया, देखो इतने आराम से इसमें डल गया और मैंने स्टॉपर से इसको बंद कर दिया। अब मुझे जब भी चाहिए मैं ऐसे यूज़ किया और मैंने लगाया, नो झंझट, कोई फैलने का झंझट नहीं, कुछ नहीं। अब मैं आपको इसकी एप्लीकेशन दिखाती हूँ कि किस तरीके से ये देखो होगा। देखिए देखिए, अब कोई कह सकता है कि ये सूखा सिंदूर है जिसको हमने लिक्विड बनाया है। देखो इतना बढ़िया है। मैं आप उस आपको ये लगा के भी दिखाती हूँ। देखिए कोई फैलने का नहीं, बिल्कुल प्रॉपर जैसे मार्केट में liquid sindoor आता है उसी की तरह है। कुछ नहीं, देखो कुछ नहीं बह रहा, कुछ नहीं। बस मैं ये कहूँगी कि आप फिर भी सेफ साइड के लिए जब भी कहीं कहीं जाएं, बाहर जाएं तो दस मिनट पहले लगा लीजिए ताकि वो अच्छे से सेटल हो जाए। और बिल्कुल जैसे नॉर्मल, जैसे नीट लुक आ रही है, जैसे कहेंगे बाहर का liquid sindoor लाते हैं हम, बिल्कुल वैसा ही है। मेरा सूखा सिंदूर यूज़ भी हो गया और ना कहीं जाना पड़ा ना कुछ, तो है ना बढ़िया सा D I Y. सो अगर आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगती है so please to like and subscribe to my channel. और भी कोई आपको D I Y देखना है, कुछ पूछना है, कुछ ट्यूटोरियल्स देखनी है, so please to comment me in the comment section. Thank you so much, bye bye.